बड़े बड़े मंचों से तमाम सियासी पार्टियां देश को खुशहाल बनाने का वादा कर देती हैं। वो बात दूसरी है कि मंच से किए गए वादों की वैलिडिटी बस सीट मिलने तक ही रहती है, उसके बाद नेताजी भी गायब और उनके वादे भी। लेकिन पिछले 5 सालों में इन मामलों में थोड़ा सुधार देखने को मिला है। सांसदों पर टॉप लेवल से बनाया गया दबाव कह लीजिए या फिर खुद सांसदों द्वारा समाज में काम के प्रति पहल करना, कारण कुछ भी रहा हो, लेकिन फिलहाल सामने आए ताज़ा आंकड़ों पर गौर करें तो भारत जल्द ही गरीबी को पूरी तरीके से टाटा बाय बाय कर देगा, ऐसे ही जैसे मैं कर रहा हूँ। अरे चौंक गए क्या? आपके चौंकने की वजह भी बड़ी साफ है, क्योंकि 2011 में गरीबी को लेकर एक आंकड़ा जारी हुआ था जिसमें बताया गया था कि भारत में करीब 30% लोग गरीब हैं। अब न जाने 6-7 साल में ऐसा क्या हो गया जिससे गरीबी दूर होने की खबरें आने लगी। थोड़ा चौंकाने वाली बात तो ज़रूर है, पर यकीन करिएगा खबर फर्जी तो बिल्कुल नहीं है, बल्कि इसके पीछे की वजह है सरकार की कुछ योजनाएं जिससे ये सब होता पॉसिबल दिख रहा है। वर्ल्ड डाटा लैब की तरफ से एक आंकड़ा जारी किया गया है। इन आंकड़ों को देखें तो भारत में 2012 तक शहरी क्षेत्रों में 25.7 और ग्रामीण इलाकों में 13.7% लोग गरीब थे। लेकिन 2018 आते आते इसमें ज़बर सुधार देखने को मिला और शहरी इलाकों में मात्र 4.8 और गांवों में महज 3.8% लोग ही गरीब रह गए। इसके पीछे कोई चमत्कार तो बिल्कुल नहीं है, बल्कि सरकार की वो योजनाएं हैं जिन्हें लोगों तक पहुंचाकर उसने देश को गरीबी के दंश से मुक्ति दिलाने का काम किया है। आयुष्मान भारत जैसी योजनाओं ने 12 सेकंड में एक व्यक्ति को इलाज देकर गरीबी की ताबूत में आखिरी कील ठोकने का काम किया है। 2022 तक हर किसी को मकान देने का भी काम चल ही रहा है। 2 करोड़ लोगों को बाकायदा उनका आशियाना मिल गया है। मनरेगा जैसी योजनाओं में आवंटन राशि को 58,000 करोड़ करने का फायदा भी लोगों को मिल रहा है और गरीबों को काम के लिए अब धक्के खाने नहीं पड़ रहे हैं। वर्ल्ड डाटा लैब की माने तो 2011 में 26 करोड़ लोग रोज 135 रुपए से कम इनकम पा रहे थे, जबकि अब यह संख्या घटकर 5 करोड़ तक आ गई है। उज्ज्वला योजना के तहत चूल्हे के बीमारी युक्त धुएं से दूर करते हुए गरीबों को गैस सिलेंडर दिए गए हैं, जिससे गरीबों के बड़े तबके को फायदा पहुंचा है। घर घर में शौचालय बना दिए गए हैं, जिसका फायदा भी लोगों को हुआ है। यही वजह है कि जहां पहले 38% लोग शौचालय का इस्तेमाल करते थे, अब यह आंकड़ा 98% तक पहुंच चुका है। वर्ल्ड डाटा लैब मानकर चल रहा है कि जिस हिसाब से भारत तरक्की के रास्ते पर चल रहा है, उसको देखते हुए 2030 तक भारत में मात्र 30 लाख लोग ही गरीब रह जाएंगे और दुनिया के 10 सबसे निचले देशों की सूची से भारत निकल जाएगा। हम ये नहीं कहते कि देश में सब कुछ अच्छा हो रहा है, लेकिन जितना हो रहा है उसका फायदा देश के लोगों को वाकई में हो रहा है, ये बहुत बड़ी बात है।